हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू फूट कुट्टोर मैं हूं चेतना पटेल और आज हम बनाएंगे गुजरत की फैमस ट्रेडिशनल मीठाई सुखडी इसे सुखडी गुड़ पापडी और गेहूं की बरफी से भी जाना जाता है तो चलो बनाते हैं सुखडी एक पेन में 180 ग्रा है इसमें गेहू का आठा डाल देते हैं यहां पर मैंने घेहू का आठा एकदम फाइन वाला दर्ट एह वक्रावालों की मोटा ले ना है तो टोलव 100 ग्राम आठा लेना है इसमें 200-berg में रोटी वाला theme आता लिया हे और 50-грम मैंने बटा वाला अठा लिया है इसे मेडियम तो हाई फ्लेम पर शेक लेते हैं और कंटीन्यू हिलाएंगे ताकि अच्छे से सीख जाए शीखने में आप जल्दी ना करें वरना आटा कच्छा रहे जाता है और लाइट ब्राउन कलर आए तब तक इसे शेकलेंगे अब देख सकते कितना अच्छा ब्राउन कलर आया है और जैसे ही गोंद फ्राई हो जाएगा यह अच्छे से फूल जाएगा फ्राई किया हुआ गोंद सुखडी में बहुत ही अच्छा लगता है एक अच्छा सा क्रंची टेस्ट आता है जैसे ही गोंद अच्छे से फूल जाए इसमें काजू और बादाम को भी डाल देते हैं और और इसे भी थोड़ा शेकने देंगे, सुखडी में रोस्टेर काजू और बादाम का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, तो आप इसे जरूर डाले और हेल्थ के लिए भी अच्छा ही है, अब इसमें 2 टेबल स्पून मलाई डाल देते हैं, यहां पर मैंने घर की मलाई यू स्टी बने, अब गेस ओफ कर देते हैं, और पेन को नीचे उता देते हैं, और कंटीन्यू हिलाएंगे, और जस्ट थोड़ा सा इसे ठंडा करेंगे, अब इसमें कदुकस कीवा गूर्ड डाल देते हैं, यहां पर मैं डेट सो ग्रम गूर्ड का यूज़ कर रही हूं, अब खास द्यान रखें, पेन को नीचे उतार के जस्ट थोड़ा सा ठंडा होने दे, इसके बाद ही गूर्ड डाले, गरम मिक्षर में गूर्ड डाल देते हैं, तो यह सुखडी है, वो ज्यादा हाड बनती है, या तो चूही बन जाती है, अच्छे से मिक्स का देते हैं, अब इसके उपर बादाम और पिस्टा फ्लेट्स डाल कर गार्निश का देते हैं, और स्पेचुला की मदद से अच्छे से प्रेश कर लेते हैं, अब इसे कट कर देते हैं, और थोड़ा ठंडा होने के बाद इसके पीसिस निकालेंगे, आप ए रेसिपी ज़रू ट्राइ करें, और कमेंट सेक्षेन में हमें बताएं कि आपको ए रेसिपी कैसी लगी, हमें आपकी कमेंट्स का इंतजार रहेगा, और एक रेसिपी के साथ हम वापस आएंगे, तब तक के लिए हैपी कुकिंग